नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज का सब्जेक्ट जो है Headroom. Headroom क्या है, मतलब इसको हम लोग कैसे कंट्रोल करें और Headroom का मीनिंग क्या है। और ये जो सब्जेक्ट है जो कल हम बोला था, एक इमेज आप सब लोगों को दिया था हेड Headroom के बारे में, आज थोड़ा बातचीत करेंगे। तो देखिए, हम लोगों का स्टूडियो है, ठीक है, किसी के पास स्टूडियो है, किसी के पास है ही नहीं, मतलब रूम में काम करता है। मतलब ये उनका एक रूम है जो रूम एकोस्टिक्स नहीं है। आ, दो टाइप का हम बोल रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा आ, कोशिश कर रहे हैं आप लोगों को एकदम एग्जैक्टली इसका जो डेफिनेशन है इसको समझाने के लिए। जैसे कि ये जो रूम है, ये रूम में एकोस्टिक्स नहीं है, ठीक है। मतलब हम लोग इधर एक टेबल खड़ा कर दिया, इधर एक कीबोर्ड का जगह कर लिया, पीछे में एक चेयर कर लिया, हाँ, इधर एक छोटा सा बॉक्स लगा दिया, इधर एक छोटा सा बॉक्स लगा दिया और इधर एक माइक्रोफोन लगा दिया। तो अभी ये जो प्रोग्रामिंग कंप्यूटर का स्क्रीन है, ये प्रोग्रामिंग कर रहा है, प्रोग्रामिंग का Sound स्पीकर थ्रू आ रहा है हमारा पास, ठीक है। तो Headroom का मीनिंग होता है क्या, विदाउट एनी डायनामिक इफेक्ट हम लोग बोल सकते हैं, जैसे कि compressor, limiter, EQ, without any dynamic effect आप जो Sound टेक ले रहे हो वो Sound कितना अच्छा आ रहा है आपका पास। अभी ये जो ये जो मीनिंग है इसका इसका बारे में एक्चुअली Sound मतलब बहुत सारा कुछ हो सकता है, जैसे कि वोकल हो सकता है, गिटार हो सकता है, बेस गिटार हो सकता है, ड्रम हो सकता है। तो हर Sound का अलग-अलग टाइप का फ्रीक्वेंसी लेवल है और हर Sound का अलग-अलग टाइप का आप लोगों को डीबी में लेना चाहिए। मतलब आ, अगर हम लोग इलेक्ट्रिक गिटार ले रहे हैं तो उसका फ्रीक्वेंसी थोड़ा ज़्यादा है, तो उसका फ्रीक्वेंसी का हिसाब से हम लोग माइनस सिक्स डी तक जा सकते हैं। मतलब उसका टेकिंग टाइम पर जब जब टेक करेंगे तब माइनस सिक्स डी हम लोग लेंगे। माइनस सिक्स नॉट नेचुरली क्या होता है, जब इलेक्ट्रिक गिटार आप लोग लोगे तो उस टाइम में अगर आपका मतलब नॉर्मल सा Sound जो हम लोग मान लीजिए एक नंबर चैनल से हम लोग एक इलेक्ट्रिक गिटार टेक ले रहे हैं, तो उसका बाय डिफॉल्ट बाय डिफॉल्ट नहीं है, नॉर्मल सा आप Sound माइनस थ्री डी में आ जाता है। तो थ्री डी में आने आ जाने के बाद अगर हम लोग इसको कंप्रेसर करें, EQ करें, तो और भी थोड़ा सा बढ़ जाएगा। और कंप्रेसर का लिमिट जो हो, होता है नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं, मेकअप गेन को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। तो हम कोशिश कर रहे हैं क्या है, मतलब ऐसा हम लोगों को रूम होना चाहिए और ऐसा हम लोगों को टेक होना चाहिए। दो जो दो चीज़ सब पूरा डिफरेंट है।
एक है हम लोगों का रूम कैसा करना है और एक है जो रूम में हम लोग टेक ले रहा है वो टेक मतलब उसका जो डिजिटली कन्वर्शन जो हो रहा है, डिजिटली कन्वर्शन जो हो रहा है उसका कन्वर्शन का कितना लेवल तक जाना चाहिए, ये Headroom होता है। तो जैसे कि एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट मतलब Recording स्टूडियो में वोकल होता है, इलेक्ट्रिक गिटार होता है, बास गिटार होता है, ड्रम होता है, आ, बाकी बहुत सारा फ्लूट होता है, बहुत सारा चीज़ होता है, जैसे कि तबला होता है, ढोलक होता है, बहुत सारा चीज़ होता है। तो वोकल कितना डीबी में लेना चाहिए, बास गिटार कितना डीबी में लेना चाहिए और इसका विदाउट एनी इफेक्ट मतलब विदाउट एनी डायनामिक इफेक्ट हम लोग कितना अच्छा से काम कर सकते हैं। पुराना दिन का ज़माना में हम लोग चला जाता है, पुराना दिन में ए डाट यूज़ हो रहा था, होता था और आप लोग स्पूल देखा है, स्पूल अगर आप लोग देखोगे तो ऐसा टाइप का होता है, तो वो कन्वर्शन होके स्पूल में आ जाता है। आ, उस उस टाइम में होता था, Recording टेप में हो जाता था, ठीक है। जैसे कि हम लोग वीडियो वीसीडी प्लेयर देखा है ना, वीसीडी प्लेयर नहीं है, जो वीडियो कैसेट होता है, पुराना पुराना जमाना का जो कैसेट टेप होता है वो मैग्नेटिक टेप बोलता है उसको, तो मैग्नेटिक टेप में रिकॉर्ड होता था उस टाइम, उस टाइम का जमाना में। तो क्या है, ये भी कन्वर्शन डिजिटल टू एनालॉग ही होता था। नॉर्मली उस टाइम में डिजिटल उतना ज़्यादा नहीं था, एनालॉग टू एनालॉग ही हो जाता था। मतलब एक माइक्रोफोन था, माइक्रोफोन दो माइक्रोफोन था, एक माइक्रोफोन में सिंगर है और दूसरा माइक्रोफोन में पूरा म्यूजिशियन है, सब एक साथ Recording दो ट्रैक में Recording हो रहा है और इधर स्पूल में दो ट्रैक में अलग अलग करके Recording हो जा रहा है। तो इसके मिडिल में मिक्सचर रहता था, तो मिक्सचर में ऐसा कोई पार्ट अलग अलग करके हम लोग नहीं करते, मतलब उस टाइम में नहीं होता था। जैसे कि एक ही ट्रैक में सिंगर, दो सिंगर अगर गाना गा रहा है तो एक सिंगर इधर है, एक सिंगर उधर है, मतलब लेफ्ट राइट करके गाना गा रहा है, और बाकी जो एक ट्रैक है जिसका जो music पार्ट है वो थोड़ा सा एक स्टेप आगे ब, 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 चला जाता है, उसके बाद कुछ इंस्ट्रूमेंट बजा के और पीछे आ जाता है। तो इस टाइप का होता था। मगर अभी थोड़ा टेक्नोलॉजी चेंज हो गया। अभी टेक्नोलॉजी चेंज हो जाने के बाद बेस्ट ये जो Headroom है ये एक एक पुराना कंसेप्ट, पुराना कंसेप्ट हम नहीं बोलेंगे। बेसिकली क्या है, ये एक फॉरेन का कंसेप्ट है, जैसे कि Headroom हम लोगों को कैसा होना चाहिए। तो Headroom हम लोगों को ऐसा होना चाहिए जो Headroom में हम लोगों को Recording का जो आउटपुट, तो वो आउटपुट कितना डीबी में हम लोग इसको रखें। जैसे कि हम पहले भी बोला था माइनस एटीन डीबी और ऊपर का माइनस टेन डीबी कर दीजिए, नाइन डीबी हम बोला था, टेन डीबी कर दीजिए। तो ये जो लेवल रेंज जो है ये जो रेंज है ये सबसे स्वीट होता है। मतलब इसका जो रेंज, मतलब हम लोग जब बहुत सारा ट्रैक्स लेके काम करेंगे, काम करने के बाद जब हम लोग इसका मिक्सर में जाएंगे, मिक्सर में जाके जो ये जो मिक्सर है इसका, इसमें अगर हम लोग एनालाइजर लगा के अगर देखेंगे जी हाँ इसका लेबलिंग, आ, इसको इसको डाउनलोड कर ही लेते हैं, डाउनलोड फॉर विंडोज़, हर टाइम एक ही बार बोल रहा है, ठीक है चलिए इसको डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है डाउनलोड होने दीजिए, डाउनलोड लेटर। अच्छा ये जो है नॉर्मली हम लोग हम लोगों को करना क्या चाहिए, जो रिकॉर्डेड Sound है वो recorded sound minus eighteen to minus nine nine का अंदर रखना चाहिए। तब ये जो जगह होता है, ये जो जगह है nine D B to eighteen D B जो जगह है, ये जगह सबसे स्वीट जगह होता है, सबसे स्वीट जगह, मतलब इसका अंदर हम लोग अगर रख पाएँ तो बहुत अच्छा होगा। अभी अभी हम लोग आ रहे हैं इंस्ट्रूमेंट का हिसाब से, तो इंस्ट्रूमेंट के हिसाब से अगर हम लोग आएंगे तो देखिए इंस्ट्रूमेंट का चार्ट तो हमने दिया था, मगर इसका डीबी कितना में लेना चाहिए, ये ये एक बड़ी बात है, डीबी कितना में लेना चाहिए। जैसे कि वोकल माइनस सिक्स डीबी, तो ये जो माइनस सिक्स डीबी हम बोल रहे हैं ये किसका हिसाब से बोल रहे हैं, जैसे कि हम अगर वोकल को रिकॉर्ड करें, इसका मॉनिटर को इनेबल करके हम लोग मिक्सचर मिक्सचर में चला जाएंगे। तो मिक्सचर में चला जाने के बाद हम लोगों को जो Recording, जो इंसर्ट हो, जो इनपुट होता है, ई बटन को प्रेस करेंगे ना, ई बटन नहीं, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, कोई कोई दिक्कत नहीं है, बड़ा कर लेंगे। देखिए अभी कितना दूर तक जा रहा है, माइनस सिक्स डीबी तक जा रहा है, सिक्स डीबी से भी ऊपर चला जा रहा है। अगर हम जोर से बोलेंगे तो गाना का तो बहुत जगह होता है, जैसे कि थोड़ा लो में होता है, थोड़ा हाई में होता है, तो इस टाइप का जो गाना का होता है तो उसका बेसिस में अगर हम लोग जाएंगे तो देखिए अभी ये जो है, ये ये ट्रैक में हम मॉनिटर बटन एनेबल किया है, ये ट्रैक में स्टूडियो इन का नहीं है, तो ये हम लोग मॉनिटर बटन माइनस ट्वेल्व में जा रहा है, माइनस सिक्स तक हम लोग मैक्सिमम कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो इसको तो जीरो डीबी के ऊपर हम लोग नहीं बढ़ा सकते, इसको जीरो डी डीबी के ऊपर बढ़ाना नहीं चाहिए, हम नहीं बढ़ाते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, अगर इसमें थोड़ा सा कम भी आएगा, जैसे कि मान लीजिए माइनस टेन डीबी आ रहा है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, दो ऑप्शंस हम लोगों के पास है। एक है हम लोगों के पास जो Sound कार्ड है उसका जो प्रीएम्प है थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अगर 50% में है थोड़ा सा 70% कर सकते हैं। तो 70% करने के बाद अगर हम लोगों को पास ये माइनस सिक्स डीबी का अंदर, ऊपर में जाना नहीं चाहिए, माइनस सिक्स डीबी का अंदर अगर ऊपर में जाएगा तो क्या होगा, डिस्टॉर्टेड होगा, क्योंकि इसका ऊपर हम लोग कंप्रेसर डालेंगे, लिमिटर डालेंगे, बहुत सारा इफेक्ट्स डालेंगे, तो उसको थोड़ा सा वॉल्यूम को मेकअप करेंगे, उसको अच्छा करेंगे, अच्छा करने का कोशिश करेंगे। तो जैसे कि सभी का ऊपर अगर हम लोग डालते जाएँगे डालते जाएँगे तो एक टाइम में दिखा क्या जाएगा, जो आउटपुट ट्रैक है, आउटपुट ट्रैक में अगर हम लोग इसको लाउडनेस मीटर लगाएँगे तो ये दिखा जाएगा माइनस नाइन डीबी क्रॉस करके चला गया। तो ये L U F S minus nine D B का ऊपर होना नहीं चाहिए। अभी बहुत सारा लोग क्या कर रहा है, माइनस एट डी बी भी कर रहा है, माइनस एट डी बी उसका पास तो बच जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर माइनस नाइन के ऊपर जाओगे तो स्वीटनेस कम हो जाएगा। मतलब क्वालिटी आ, होता है और एक होता है जोर होता है, मतलब बहुत जोर से बज रहा है ये होता है, और एक होता है क्वालिटी स्वीटनेस। तो स्वीटनेस बहुत ही अच्छा बनेगा अगर माइनस नाइन का नीचे में रखोगे, माइनस माइनस टेन में रखोगे तो वही है ये जो ये जो इक्वेशन, ये जो इक्वेशन है minus ten to minus eighteen, equation को ही हम लोग एक आ, बात में बोल सकते हैं Headroom, ठीक है। अभी वोकल में माइनस सिक्स डीबी, ठीक है। गिटार, गिटार में अगर हम लोग जाएँगे तो इसका एक चार्ट हम दे देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, इसका जो नेक्स्ट tutorial है इसका चार्ट हम दे देंगे और इसके ऊपर और भी Recording करके आप लो, आप लोगों को बोलेंगे तो वो आप लोगों को पैट्रॉन में मिलेगा। पैट्रॉन का बारे में तो हम कल बोला ही था, जैसे कि आज भी लिंक दे देंगे पैट्रॉन का। तो पैट्रॉन में हम बोला था वो जो इसका डीप नॉलेज है और भी डीप अगर जाना चाहते हो, जो जाना चाहते हो उसके लिए वो एनेबल रहेगा पैट्रॉन में, तो उसको पाँच डॉलर देना पड़ेगा। फाइव डॉलर्स मतलब फोर हंड्रेड रुपीज़ का अंदर ही पड़ेगा, वो देना पड़ेगा। तो एक महीना के लिए उसका पैट्रॉन पोस्ट मिलेगा और फ्री पोस्ट भी मिलेगा, जैसे कि यूट्यूब में वो चल रहा है चलेगा और पैट्रॉन में भी चलेगा। तो ये है, अगर गिटार में जाएंगे, बाय डिफॉल्ट गिटार में माइनस थ्री डी होता है क्योंकि गिटार का साथ गैजेट लगा होता है। तो जब आ, हम लोग music को टेक करेंगे, जैसे कि एक गिटार बजा रहा है, नॉर्मली एक गिटार बजाने के लिए एक एम्पलीफाई थ्रू अगर हम लोग Recording करेंगे, मतलब माइक्रोफोन लगा के अगर एम्पलीफाई थ्रू करेंगे, Recording अच्छा होता है। ये ये एकदम हम लोग क्या करते हैं, गिटार के साथ एकदम डायरेक्टली इधर कॉर्ड जोड़ देते हैं, डायरेक्टली एकदम Sound कार्ड में। तो इसका मिडिल में अगर एम्पलीफायर लगेगा, जैसे कि एक माइक्रोफोन इधर से माइक्रोफोन दिया है एम्पलीफायर में और गिटार इधर से बज रहा है, तो गिटार गिटारिस्ट का साथ बहुत सारा गैजेट्स होता है, तो वो गैजेट्स जब लगाते हैं उसका फ्रीक्वेंसी इतना बढ़ जाता है, मतलब इतना हाई हो जाता है, गिटार टेक अगर हम लोग ठीक से नहीं ले पाएंगे तो फट जाएगा, Sound डिस्टॉर्टेड हो जाएगा। तो उसके लिए क्या हम लोगों को Recording करना चाहिए, क्या बैलेंस करना चाहिए, क्या कितना वॉल्यूम में हम लोग टेक करना चाहिए, हम लोगों को टेक करना चाहिए। तो ये एक बहुत ही अच्छा प्लगइन्स होता है, आप लोग यूज कर सकते हो, जैसे कि guitar rig, G U T E R R I G, guitar native instrument का आ, N I guitar, N I G U guitar rig, ये देख सकते हो आप लोग। ये इतना सारा गैजेट्स होता है गिटार के लिए होता है। इसमें एम्प्स भी वर्चुअली आप लोग लगा सकते हो, एम्प्स भी चलेगा। तो ये होता है, आ, हम लोग क्या करेंगे, जो ट्रैक में हम लोग Recording कर रहा है, मतलब ये ट्रैक में हम लोग Recording कर रहे हैं, अगर दो नंबर ट्रैक में गिटार, गिटार भी मोनो होता है, मतलब ट्रैक भी मोनो लेना पड़ेगा, तो ये ट्रैक में हम लोग गिटार रिग इसको इंसर्ट में लगा देंगे। तो उसके लिए क्या होगा, उसके लिए ये जो उसका जो गैजेट्स है ये नहीं लगेगा, मगर टोन्स अच्छा बनाना पड़ेगा। उसके बाद हम लोग आ रहा है तबला। तबला एक मीट फ्रीक्वेंसी, तबला और ढोल एक मीट फ्रीक्वेंसी का होता है। जैसे कि ढोलक का Sound अगर बढ़ जाएगा तो कानों में लगेगा, मतलब हम लोगों को कानों में थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, मतलब स्वीटनेस चला जाएगा, तो वो होना नहीं चाहिए। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, तो तबला और ढोलक का स्पेशल टाइप का एक माइक्रोफोन होता है, तो वो हम हम जो यूज़ करते हैं वो S M fifty seven use करते हैं। फिफ्टी सेवन ये श्योर का माइक है। इसका फ्रीक्वेंसी रेंज देख के आप लोग दूसरा भी माइक्रोफोन यूज़ कर सकते हो। जैसे कि अगर कोई आ, कोई आदमी लोग गिटार तबला ढोलक टेक ले रहा है तो उसका फ्रीक्वेंसी का हिसाब से इक्वलाइजर मीट फ्रीक्वेंसी ज़्यादा, मतलब लो लो मीट और लो हाई, ये सॉरी हाँ हाँ लो, लो हाई, तो ये दोनों फ्रीक्वेंसी को ज़्यादा ज़्यादा ले लेता है, ज़्यादा ले लेता है। इसके लिए थोड़ा सा ऐसा टाइप का माइक्रोफोन लेना चाहिए जिसका फ्रीक्वेंसी रेंज 200 150 से चालू होगा और अप टू 2K तक चलेगा, क्योंकि तबला में दो, तबला में भी दो होता है, डाया और बाया होता है, और ढोलक में भी दो होता है, डाया और बाया। डाया का जो Sound होता है, जो राइट हैंड राइट हैंडर है, मतलब जो राइट हैंड से तबला बजाते हैं, तो नॉर्मली तबला का जो छोटा सा होता है, मतलब जो डाया होता है, उसका फ्रीक्वेंसी हाई होता है। तो अगर हम लोग दो माइक्रोफोन से टेक लेंगे तो उसके लिए बेहतर होगा। दो माइक्रोफोन से टेक लेने के लिए आप लोगों को स्टीरियो ट्रैक लेना पड़ेगा, स्टीरियो ट्रैक लेना पड़ेगा, इधर स्टीरियो करके इसको लेफ्ट राइट कर देना पड़ेगा। आ, मतलब लेफ्ट से एक जाएगा, जैसे कि हम थोड़ा सा इसको हटा देते हैं, बहुत सारा जैम हो गया इधर, इधर जैम हो गया, इसको भी हटा देते हैं। हाँ, ये ये तबला है, ये तबला है, ये दो, ये छोटा मुंह वाला एक, हाँ ठीक है, ये हो गया तबला। तो इसका इसमें एक एस एम फिफ्टी एट लगाओ और इसमें एक एस एम फिफ्टी सेवन लगाओ। ये फिफ्टी सेवन है और ये फिफ्टी एट है, आप लोग देख लेना, ये श्योर का हम बोल रहे हैं। अगर दूसरा माइक्रोफोन का इस टाइप का लेवलिंग होगा तो ये आप लोग ले सकते हो। अभी क्या है, ये जो ट्रैक है हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, ये जो Sound कार्ड है, Sound कार्ड का जो दोनों प्रीएम्प है, मतलब दोनों जो फ्रंट वाला जो चैनल है, इससे एक माइक्रोफोन दे देंगे और इससे एक माइक्रोफोन दे देंगे, हो गया। तो इसका Recording होगा और ये स्टूडियो ट्रैक में आ जाएगा। और हम लोगों को, हम लोग दूसरा भी टाइप में कर सकते हैं, अलग-अलग करके इसको EQ करने के लिए, इसको रिमूव करके दो अलग-अलग Sound मोनो ट्रैक ले सकते हैं। जैसे कि इसको लेफ्ट कर देंगे और इसको राइट कर देंगे, बस हो जाएगा। दो ट्रैक में दायां और बायां अलग-अलग करके आएगा, उसमें आप लोग मिक्सिंग अच्छा कर पाओगे, बहुत ही अच्छा कर पाओगे। तो ये हो गया Headroom. मतलब ये इतना सारा पॉइंट देख के हम लोगों को काम करना पड़ता है। अच्छा टेक तभी होता है जब हम लोग कोई भी एक जगह पर, जैसे कि हम इधर एक Recording कर रहे हैं, आ, इसको Recording कर रहे हैं, hello hello one two three four five six seven eight nine zero, hello check, hello hello check check, ये Recording कर दिया। अभी इसको बंद करते हैं। इसको देखिए ये वोकल है, वोकल का Recording हमने किया है। ये देखिए इसका अंदर नॉइज़ है, ये जो ये जो नॉइज़ है हम थोड़ा जूम कर रहे हैं, थोड़ा देख लीजिए, ये सब नॉइज़ है। ये नॉइज़ हम लोग कैसे हटा सकते हैं, इसको ऐसा करके हटा सकते हैं, राइट क्लिक करके इसको हम लोग अगर कंट्रोल प्रेस करके राइट क्लिक करेंगे तो प्रोसेस में जाएंगे, इधर साइलेंस कर देंगे तो देखिए ये नॉइज़ हट गया है। तो मगर ये नॉइज़ इधर से तो हट गया, इधर तो कोई वॉल्यूम है ही नहीं, हम लोगों को इस इसका अंदर भी तो नॉइज़ है। तो ये नॉइज़ Headroom जो रूम हम लोगों को बनेगा उसमें ये नॉइज़ आना नहीं चाहिए। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, जिसका पास एकोस्टिक्स है नहीं तो हम लोग नॉइज़ गेट करते हैं। तो नॉइज़ गेट इसमें क्या करते हैं, हम लोग बोल देते हैं जैसे कि चैनल स्ट्रिप के अंदर जाओगे तो गेट मिलेगा आप लोगों को, तो गेट में हम लोग थ्रेशोल्ड एडजस्ट करते हैं। जैसे कि माइनस ट्वेंटी डी बी का नीचे जो आएगा तो वो Sound को वो अलाउ नहीं करेगा, थ्रेशोल्ड कर सकते हैं। तो थ्रेशोल्ड जितना बढ़ेगा तो उतना वोकल को वो क्या करेगा, कट करते करते जाएगा, और जितना कम होगा तो वो वोकल को अलाउ करते करते जाएगा। तो ये है थ्रेशोल्ड। तो अच्छा Recording तभी होता है जो जगह पर ये नॉइस एकदम लो बनता है, एकदम मतलब नॉइस नहीं रहता है, इस टाइप का हो जाता है, तो तभी अच्छा Recording बन पाता है। और इसका जो record after recording, after recording without any effect, अगर हम लोग इसको सुने और इसका लेवलिंग चेक करें, कर रहे हैं hello hello one two three four five six seven, तो हम लोगों को लेवलिंग चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको लूप बना देते हैं, लूप बना दिया और इसको हम लोग चलाते हैं। तो one two three four five six seven eight nine zero, hello check, hello hello check check, Recording कर रहे हैं, hello hello one two three four five six seven eight nine zero, hello check.
minus twelve तक जा रहा है। हाँ कुछ कुछ time पर माइनस सिक्स भी हाँ माइनस सिक्स भी जा रहा है।
इसको थोड़ा सा हम लोग इसका व्यू का जो ऑप्शन है, channel visibility agent, show all channel, only channel, इसका हम लोग अच्छा इसका इधर से नहीं बनेगा यूजिंग प्रीसेट टैग। एक मिनट थोड़ा सा रुक जाइए, हम थोड़ा एक एक चीज़ करने के लिए चाह रहा है। Global meter setting, meter peak को हम लोग होल्ड कर देते हैं। हेलो, अभी जब चलेगा तो मीटर पीक होल्ड कर रहा है।
हेलो हेलो चेक check Recording कर रहा है। हेलो हेलो।
तो देखिए ये जो होल्डिंग होल्डिंग जो जगह है माइनस सिक्स डी का थोड़ा सा ऊपर है। तो हम लोगों को क्या करना चाहिए, जो हम लोगों को चैनल से ये Recording हम कर रहे हैं, इसका जो पीएम है वॉल्यूम अगर 70 में है 65 कर देंगे। मतलब हाई पीक में हम लोगों को वॉल्यूम लेना ही नहीं चाहिए। ये जो हाई पीक है ये इतना हाई पीक नहीं चलेगा, इतना हाई पीक नहीं हम लोग रख सकते हैं। तो इसका एक चार्ट होता है, जैसे कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट कौन सा वॉल्यूम लेवलिंग में लेना चाहिए, उसका एक चार्ट होता है। तो वो चार्ट हम एक वीडियो बनाएंगे जिसमें हम पूरा चार्ट दे देंगे और Recording करके दिखा देंगे जो इसमें ऐसा टाइप का Recording होना चाहिए। इंटरेस्टेड पर्सन जो इंटरेस्टेड है इसके ऊपर, इसका जो सेकंड पार्ट है तो सेकंड पार्ट पैट्रॉन से आप लोग देख सकते हो, मगर पैट्रॉन से देखने के लिए आप लोगों को पेमेंट करना पड़ेगा, थोड़ा सा टोकन मनी देना पड़ेगा, तो उसके बाद आप उसको ले सकते हो। और अभी पैट्रॉन में एंगेज होने का ज़रूरत नहीं है, जब वीडियो आएगा तब आप लोगों को पास प्रीव्यू मिल जाएगा। जैसे कि ये वीडियो है, ये लॉक्ड वीडियो है, ये लॉक्ड वीडियो इसको देखने के लिए आपको पैट्रॉन में ही जाना पड़ेगा, तो तभी आप लोग उसको एनेबल कर सकते हो। तो एनेबल हो जाएगा, पर्सनली एनेबल होगा। जैसे कि जो फाइव डॉलर्स खर्चा करेगा तो उसका पास वो एनेबल हो जाएगा। और इसका ऊपर जो और भी एक्स्ट्रा नॉलेज है, जैसे कि इसका डॉक्यूमेंटी मतलब डॉक्यूमेंटेशन, जो कौन सा टाइप का डॉक्यूमेंट होता है, इसका ऊपर काम करने के लिए, Headroom के ऊपर काम करने के लिए डॉक्यूमेंट क्या लगता है, मतलब हम लोग को कौन सा डॉक्यूमेंट फॉलो करके चलना चाहिए, उसके ऊपर भी हम डिटेल दे देंगे। मतलब उसका पास वो अवेलेबल हो जाएगा जो यूट्यूब में नहीं होगा अवेलेबल। तो ये आप लोगों का मर्जी है, आप लोग देख सकते हो। मगर Headroom का मीनिंग जो हम बोला है, नॉर्मली ऐसा टेक होना चाहिए जो टेक आ, हम लोगों को माइनस टेन और माइनस एटीन का अंदर रहना चाहिए। एक बात। दो नंबर पॉइंट क्या है, एज पर द इंस्ट्रूमेंट्स, मतलब जो इंस्ट्रूमेंट हम लोग यूज कर रहे हैं वो इंस्ट्रूमेंट कितना डीबी में लेना चाहिए, और आफ्टर कंप्रेसर मतलब कंप्रेसर देने का बाद वो कितना होना चाहिए, ये ये होता है Headroom. और थर्ड पॉइंट क्या है, फाइनली जब हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं, फाइनली हम लोग जब जा रहा है आ, मतलब मिक्सिंग ट्रैक में, मतलब फाइनली जो हम लोगों को स्टूडियो ट्रैक, स्टूडियो आउट जो हो रहा है, इसमें लाउडनेस मीटर में एल क्या दिखा रहा है, ये भी ये भी एक पार्ट है। तो ये तीनों पार्ट मिला के एक Headroom बनता है। और अगर हम लोग स्टूडियो का बात करें तो स्टूडियो में एकोस्टिक्स का भी Headroom के अंदर पड़ता है, कितना अच्छा एकोस्टिक्स उस, उसका पास है, तो वो भी वो, वो भी मेजरमेंट करने के लिए क्या टूल लगता है, वो भी मेजरमेंट करने के लिए क्या देखना पड़ता है, और अच्छा एकोस्टिक्स होता क्या है और एकोस्टिक्स का अंदर क्या क्या पड़ता है। अगर हम लोग स्टूडियो बनाने का प्लान कर रहे हैं तो किस टाइप में हम लोग आगे बढ़ेंगे, तो उसका एक चार्ट भी हम आपको आप लोगों को देंगे। जैसे कि स्टूडियो के अंदर इतना इतना ऐसा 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 फीचर्स होता है, तो ये फीचर्स को आप लोग जब उसको बिल्ड करोगे उस टाइम में ही उसको दिखना है, देख के उसको बनाना है। तो यही था आज का tutorial. नेक्स्ट इसका जो सेकंड पार्ट हम बनाएंगे वो पैट्रॉन में आप, आप लोगों को मिलेगा, और फ्री में हम लोग आ, हम जो दे रहे हैं यूट्यूब में वो तो वो तो ठीक है, वो जानकारी तो आप लोगों को मिल ही जाएगा, मगर इससे भी बढ़िया जानकारी अगर आप लोग लेना चाहते हो तो पैट्रॉन में जाना पड़ेगा। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video. आप लोग अगर हो सके तो इसको शेयर कर सकते हो, और अगर जो लोग हमारा चैनल पहली बार देख रहा है तो ये हमारा रिक्वेस्ट है, आप लोग थोड़ा सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को इनेबल कर दीजिए, जैसे कि हम वीडियो बनाते हैं तो उस टाइम में आप लोगों को भेज देंगे, तो तुरंत आप लोगों को पास चला जाएगा। मतलब सब्सक्राइब जो लोग रहेगा तुरंत चला जाएगा। और आ, कुछ कुछ टाइम पर हम लोग कुछ बातचीत करेंगे, जैसे कि आ, जो मैगजीन में निकलते हैं अभी नया क्या चलता है, क्या चल रहा है, इसका इसका क्या फीचर्स है, तो ये भी हम लोग देते रहेंगे। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video.